जय हिंद दोस्तों, हमारा बिहार में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज है पच्चीस मई दो हज़ार तेईस और पच्चीस मई दो हज़ार तेईस से जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हैं जो बिहार से जुड़े हुए हैं उसको आज हम डिस्कस करेंगे। और इस वीडियो का पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए हमारा बिहार एच बी और चैनल को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे आपको सारे दिन का पीडीएफ मिल जाएगा। और इस वीडियो के लास्ट में मैंने रिवीजन का एक प्रश्न रखा है जिसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है, तो वीडियो अंत तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में बिहार के किस योजना को यू एन यानी यूनाइटेड नेशन के द्वारा अपनाया गया है और साथ ही जाम्बिया और अन्य छह अफ्रीकी देशों में इसे लागू किया गया है। तो बिहार की बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना है जिसका नाम है मुख्यमंत्री बालिका साइकिल योजना। बी ऑप्शन सही हो गया। अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर यह जो योजना है फेमस हो गया है और इस बार के B P S C sixty nine के लिए यह वी वी आई बन जाता है। तो अफ्रीका के छः देशों में, अफ्रीकी कंट्री के छः देशों में इस योजना को लागू किया गया है। इस योजना को लागू करने से जाम्बिया में लड़कियों की अनुपस्थिति में सत्ताईस प्रतिशत की कमी दर्ज की गई है। ठीक है, इस योजना के लिए इस साल बिहार में बजट जो पेश किया गया उसमें पचास करोड़ रुपया का प्रावधान किया गया है। बिहार सरकार ने दो हज़ार छह में मुख्यमंत्री बालिका साइकिल योजना की शुरुआत की थी। इस योजना के अंतर्गत बिहार सरकार ने अपने राज्य के सभी छात्राओं को साइकिल खरीदने के लिए तीन हजार रुपये की आर्थिक सहायता देती है। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, यह प्रश्न पहले भी कराए दिए थे लेकिन उस समय घोषणा किया गया था इस योजना का और इसको अब शुरू किया गया है। तो हाल ही में बिहार का कौन सा नगर निगम डिजिटल करेंसी शुरू करने वाला भारत का पहला नगर निगम बन गया है? तो यह दोस्तों पटना नगर निगम हो गया, डी ऑप्शन सही हो गया। और हाल ही में पटना नगर निगम के द्वारा डिजिटल करेंसी ई रुपया का शुभारंभ किया गया। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा निर्मित इस डिजिटल करेंसी का उपयोग पटना संपूर्ण नगर निगम क्षेत्र में किया जाएगा। पटना नगर निगम मुख्यालय जो कि पटना के मौर्य लोक है में है, तो मौर्य लोक परिसर में पूर्ण रूप से इस पेमेंट सिस्टम को अपनाया गया है। इसके साथ ही पटना नगर नगर निगम के सभी अंचल एवं पेमेंट काउंटरों पर इसका उपयोग किया जाएगा। तो पटना नगर निगम बन गया है डिजिटल करेंसी शुरू करने वाला देश का पहला नगर निगम। बहुत ही वी वी आई क्वेश्चन है। और ये जो इसका उद्घाटन किया गया है इसमें गणमान्य अतिथि लोग जो यहाँ पे मौजूद हैं, जो पटना नगर निगम के अधिकारी हैं ये लोग। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। नशा मुक्त बिहार कार्यक्रम का लॉन्चिंग चौबीस मई दो हज़ार तेईस को कहाँ किया गया है? तो दोस्तों यह भी पटना में किया गया है। ए ऑप्शन इसका सही हो गया। प्रजापति ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय और सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के संयुक्त सहयोग से इस अभियान का आयोजन किया गया है। इस कार्यक्रम की लॉन्चिंग में ब्रह्मा कुमारी पटना सब जोन में चौबीस मई को रविंद्र भवन में किया गया है।
नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, निजी स्कूल में निःशुल्क कोटे से नामांकन की निगरानी के लिए किस विभाग के द्वारा एक नया पोर्टल विकसित किया गया है? तो दोस्तों यह एक्चुअली गरीब बच्चों के लिए है, ठीक है। यह योजना था, जितने भी गरीब बच्चे हैं उनको प्राइवेट स्कूलों में पच्चीस प्रतिशत सीट उनके लिए रिजर्व किया गया था। तो दोस्तों इसका निगरानी के लिए दोस्तों शिक्षा विभाग के द्वारा एक पोर्टल बनाया जा रहा है, ठीक है। बी ऑप्शन सही हो गया। इस योजना में दोस्तों प्राइवेट स्कूल के द्वारा बहुत ही धांधली किया जा रहा है, ठीक है। इसी के निगरानी के लिए शिक्षा विभाग के द्वारा एक पोर्टल विकसित किया जा रहा है। तो शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो हज़ार उन्नीस के प्रावधान के अंतर्गत सभी निजी विद्यालय में कुल सीट का पच्चीस प्रतिशत गरीब बच्चों का नामांकन निःशुल्क लेना था। इसके बदले सरकार इन स्कूलों को निश्चित राशि देती है। कई स्कूल तो पैसे ले लेते हैं सरकार से, लेकिन उसके अनुपात में बच्चों का नामांकन नहीं लेते हैं। इसी पर निगरानी के लिए राज्य सरकार के द्वारा नया पोर्टल जारी किया जा रहा है। अगला प्रश्न है दोस्तों, खरीफ महाअभियान दो हज़ार तेईस का शुरुआत किसके द्वारा किया गया है? तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा। ए ऑप्शन सही हो गया। खरीफ महाअभियान दो हज़ार तेईस के प्रचार वाहनों को हरी झंडी दिखाकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा इसकी शुरुआत की गई है। अब दोस्तों इस अभियान के क्या क्या लक्ष्य हैं? तो किसानों को खरीफ फसलों की तकनीकी जानकारी देना, फसल अवशेष प्रबंधन के प्रति जागरूकता फैलाना, मौसम के अनुकूल कृषि कार्यक्रम से संबंधित जानकारी को बढ़ावा देना और जैविक खेती को प्रोत्साहित करना, खरीफ मौसम में कृषि विभाग द्वारा संचालित योजनाओं की जानकारी उपलब्ध कराना किसानों के लिए, और सात निश्चय योजना पार्ट टू के तहत हर खेत तक सिंचाई का पानी पहुंचाना, ठीक है। तो इसके लक्ष्य हैं खरीफ अभियान दो हज़ार तेईस का। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं दोस्तों। तो अगला प्रश्न है, ग्रामीण क्षेत्र में शुद्ध पेयजल आपूर्ति के मामले में देश के शीर्ष पांच जिलों में बिहार का कितना जिला शामिल है? तो चार जिला शामिल है। ए ऑप्शन इसका सही हो गया। नेक्स्ट है दोस्तों, आर्थिक सर्वेक्षण से प्रश्न लिया गया है आज। तो दोस्तों आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट दो हज़ार बाईस तेईस के अनुसार वित्तीय वर्ष दो हज़ार सत्रह अठारह से इक्कीस बाईस के बीच दूध उत्पादन का कितना प्रतिशत वार्षिक दर बढ़ा है? यानी दूध उत्पादन का जो प्रतिशत है वार्षिक कितने दर से बढ़ा है, ठीक है। तो सही उत्तर हो गया सात दशमलव तीन प्रतिशत, ए ऑप्शन इसका सही हो गया। और यह जो ग्राफ जो दिया गया है दोस्तों, यह ग्राफ दोस्तों आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट से लिया गया है और वर्ष दो हज़ार सत्रह अठारह में बिरानवे दशमलव चार एक लाख टन दूध का उत्पादन हुआ था, जो कि वर्ष दो हज़ार इक्कीस में यह बढ़कर एक सौ इक्कीस दशमलव उन्नीस लाख टन हो गया है, ठीक है। तो इसका जो वृद्धि दर है सात दशमलव तीन प्रतिशत दर्ज किया गया है। तो ये था आज का करंट अफेयर्स। चलते हैं रिवीजन के तरफ। तो रिवीजन का प्रश्न था, हाल ही में बिहार राज्य जैव विविधता पार्षद की वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार विरासत वृक्षों में सबसे समृद्ध जिला कौन सा बना है? तो सही उत्तर हो गया पूर्वी चंपारण, डी ऑप्शन इसका सही हो गया।
आज का रिवीजन का प्रश्न है, बिहार के किस नदी को घड़ियाल वन्यजीव अभयारण्य के रूप में विकसित किया जाएगा तथा इसे इको सेंसिटिव जोन घोषित किया जाएगा? तो इसका उत्तर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है। और तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए तथा अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन जरूर दबाएं जिससे आपको सारे वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। साथ ही हमारा बिहार चैनल को अन्य सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आप फॉलो कर सकते हैं, जैसे इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, Facebook, Twitter और हमें ईमेल भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं जल्दी फिर एक नए एपिसोड के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय बिहार।